आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही अच्छे एकदम नए टिप्स एंड ट्रिक्स। हम लोग अपने किचन में तरह तरह के बर्तन इस्तेमाल करते हैं और कुछ बर्तन ऐसे होते हैं जो इस्तेमाल में आते आते काफ़ी गंदे हो जाते हैं और फिर ये दिखने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। तो ऐसे गंदे बर्तनों को एकदम नए जैसा चमकाने के लिए आपके साथ बहुत ही अच्छे tips and tricks share कर रही हूँ। देखिए, यहाँ पर मेरे पास एक बर्तन है जो कि स्टील का है, लेकिन पीछे की तरफ ये तांबे का है, जो कि देखिए इस तरीके से काला पड़ गया है और ये अब दिखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो आप इस तरह के अपने बर्तनों को बहुत आसानी से कैसे चमका सकते हैं वो मैं बता रही हूँ। यहाँ मैंने एक चम्मच नमक लिया है और जिधर से बर्तन ये तावे का है ना, उधर नमक डाल दिया है। आप इसी तरीके से अपने किचन के बर्तनों के साथ साथ पूजा घर में भी जो पीतल और तावे के बर्तन हैं उन्हें चमका सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है आलू, कच्चा आलू है, आधा आलू लिया है और इस तरीके से इसमें नाइफ से हम कट लगा लेंगे। अब आपको क्या करना है, इसके बाद आपको एक चीज़ और लेनी है। देखिए, सारी चीज़ें हम ऐसी इस्तेमाल करेंगे जो किचन में इजीली मिल जाएंगी। अब आपको क्या करना है, आपको लेना है नींबू और आलू पर जिस साइड आपने कट लगाए हैं ना नाइफ से, उस साइड आपको ये नींबू का रस डाल देना है। आधा चम्मच के करीब नींबू का रस डाल दिया है और बर्तन पर जिधर हमने नमक डाला है ना, उसके ऊपर इस आलू को ऐसे रगड़ेंगे। ये देखिए, जैसे ही आप आलू रगड़ेंगे ना, बर्तन साफ़ होने लगेगा। ये देखिए कितना ज़्यादा गंदा बर्तन है और बहुत आसानी से साफ़ हो रहा है, एकदम मैजिक हो जाता है इंस्टेंटली। ये बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है, हमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगानी पड़ती है, बहुत ही आसानी से ये चमक जाता है। आपको कोई बहुत ज़्यादा रगड़ना घिसना नहीं पड़ेगा, बहुत आसानी से बर्तन साफ़ हो जाएगा। ये देखिए, जो भी कालापन था ना बर्तन के ऊपर, सब निकल गया है और एकदम नए जैसा ये बर्तन बिल्कुल चमक चुका है। तो बस अब हमने इसे साफ़ कर लिया है और अब आपको क्या करना है, ये जो बर्तन है इसे पानी से बहुत ही अच्छे से धो लेना है। ठीक है, तो इसे आपको धोकर दिखाती हूँ। ये देखिए, बर्तन एकदम चमक चुका है और कुछ लोगों की जो शिकायत होती है ना, दोबारा से ये जल्दी काला पड़ जाता है, तो हमने इसे साफ़ करने में आलू का इस्तेमाल किया है, जिसकी वजह से दोबारा ये जल्दी काला नहीं पड़ेगा। अब ये मेरी टिप है एल्युमिनियम के बर्तनों को चमकाने के बारे में। ये देखिए, आप देख सकते हैं मेरे पास ये एक छोटा सा भगोना है एल्युमिनियम का, जो अंदर से बहुत काला हो रहा है। अक्सर होता क्या है, जब हम एल्युमिनियम के बर्तनों में कुछ चीज़ उबालते हैं ना, जैसे आलू वगैरह बॉईल करते हैं, तो ये अंदर से इस तरह काले हो जाते हैं और फिर इन्हें साफ़ करने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो देखिए, आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा टिप बता रही हूँ जिससे ये ईज़िली क्लीन हो जाएगा और इसे क्लीन करने के लिए हम कोई पैसा भी खर्च नहीं करेंगे। देखिए, यहाँ मैंने लिया है कोलगेट।
देखिए, इसके अंदर जो टूथपेस्ट है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। अक्सर हम इस तरह जब इनके अंदर टूथपेस्ट ख़त्म हो जाता है तो इन्हें फेंक देते हैं, लेकिन आप इसी का इस्तेमाल करके बर्तन को चमका सकते हैं। देखिए, मैंने इस तरह से सीज़र से कट कर लिया है और आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारा टूथपेस्ट निकल रहा है। अब यहाँ से भी मैं इसे कट कर लूँगी और बस देखिए, जो चीज़ हम फेंक रहे थे ना उसी के इस्तेमाल से हम अपने बर्तन को चमका लेंगे। और बस इस तरह से कट करके ये जो पेस्ट था बर्तन में लगा दिया और थोड़ा सा इसके अंदर पानी डाल देंगे तो ये सारा पेस्ट बर्तन में आ जाएगा। तो ये देखिए, हमने पूरे बर्तन में आगे पीछे अच्छे तरीके से ये टूथपेस्ट लगा दिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लेना होगा एल्युमिनियम फॉइल पेपर, जो हम सबके घर में होता है। ज़रूरी नहीं है कि आप नया एल्युमिनियम फॉइल पेपर लें जिसमें आप खाना वगैरह पैक करते हैं, खाना खाने के बाद उसको वेस्ट समझ के फेंकने वाले होते हैं ना, तो बस उसी एल्युमिनियम फॉइल पेपर को ले लें और ऐसे हाथों में लेके गुड़मुड़ सा करके एक बॉल बना लें और बस अब आप अपने इस एल्युमिनियम के बर्तन को इससे रगड़ दीजिए। ये देखिए, सारा कालापन बर्तन का निकल आएगा। आप देख सकते हैं बर्तन अंदर से एकदम काला काला सा दिखाई दे रहा है। जो भी इसमें कालापन था ना वो सब निकल चुका है। मैंने अंदर से बर्तन को रगड़ दिया है। अब हम इसी तरीके से बाहर से भी बर्तन को रगड़ देंगे। तो बाहर भी मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ इसके ऊपर ताकि इसे अच्छे से हम इसे रगड़ सकें और सारा कालापन निकल जाए। तो ये देखिए, इसी एल्युमिनियम फॉइल पेपर से इसे आपको रगड़ देना है। बर्तन में जो भी गंदगी थी, कालापन था, वो सब निकल चुका है। आप देखिए सारी गंदगी निकल गई है और बर्तन एकदम से साफ़ हो चुका है। ये देखिए, और इस तरह इसे क्लीन करने में बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। अब मैं आपको इसे आपके सामने ही पानी से धोकर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये एकदम साफ़ हो चुका है। अब मैं इसे और अच्छे से पानी से धो लूँगी। इसी तरह आप कढ़ाई, कुकर वगैरह को भी क्लीन कर सकते हैं। अगर आपको ये टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। आप किस शहर से मेरी वीडियो देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करें।